नमस्कार, मैं हूं संजीत कुमार गिरी और आप देख रहे हैं Zara Socho Aisa Kyon. आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Adhik maas, पुरुषोत्तम मास या फिर Malmas क्या है और ये क्यों घटित होता है, कितने समय के अंतराल पे होता है और इसके पीछे क्या वैज्ञानिक तथ्य है। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक सूर्य कैलेंडर में, यानी कि सूर्य के आधारित बनाया गया कैलेंडर में कुल मिला के एक वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन और लगभग छः घंटे होते हैं। तो इस छः घंटे को समायोजित करने के लिए, मैनेज करने के लिए चार वर्ष पे एक दिन यानी छः चौका चौबीस घंटे का एक दिन अतिरिक्त जोड़ दिया जाता है। फरवरी में उनतीस दिन का फरवरी हो जाता है, जिसे लीप वर्ष कहते हैं, अधिवर्ष कहते हैं। और उसी प्रकार सूर्य कैलेंडर तो आपने देख लिया, तो उसी प्रकार हम लोग जिस कैलेंडर को पालन करते हैं, हिंदू कैलेंडर जो कहें, तो शक संवत या विक्रम संवत होता है, जो चंद्र के आधार पर, चंद्र की स्थितियों के आधार पर बनाया जाता है, जिसमें एक महीने में लगभग साढ़े उनतीस दिन होते हैं। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो सूर्य का यानी कि सोलर कैलेंडर और ल्यूनर कैलेंडर यानी कि चंद्र के आधारित बनाया गया कैलेंडर और सूर्य के आधारित बनाया गया कैलेंडर में एक साल में कुल मिला के लगभग ग्यारह दिन यानी पौने ग्यारह दिन का अंतर आ जाता है। अब इस अंतर को समायोजन करने के लिए आप पूछेंगे कि समायोजन क्यों, तो आपको मैं बता दूं कि सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी जब चक्कर लगाती है तो उस कारण से मौसम में परिवर्तन आता है। ठीक है, अगर इस समय को समायोजन चंद्र कैलेंडर से न किया जाए तो मौसम हमारे महीने यानी कि मौसम का आना जाना और हमारे हिंदू कैलेंडर में जो महीना होता है उसका आना जाना में बहुत अंतर आ जाएगा। तो इस कारण से ये ग्यारह दिनों को समायोजित करने के लिए लगभग बत्तीस महीने और सोलह दिन पे एक ऐसा समय आता है जब लगभग तीस दिनों का अतिरिक्त अवधि बनता है, जिसे उस बत्तीस महीने सोलह दिन के बाद या बत्तीस महीने या तैंतीस महीने के बाद एक अधिक मास के रूप में, Adhik maas के रूप में हिंदू कैलेंडर में जोड़ दिया जाता है, जिसे हम लोग Malmas भी कहते हैं। मल का मतलब अतिरिक्त, जो एक्स्ट्रा आ गया है, जो सामान्य रूप से नहीं आ रहा है, तो उसको Malmas भी कहते हैं, अधिमास भी कहते हैं। और बहुत वैष्णव यानी कि जो विष्णु के उपासक हैं वो उनको, यानी कृष्ण जी के उपासक जो भी हैं वो उनको बोलते हैं पुरुषोत्तम मास। ठीक है, और ये महीने को जोड़ देने के बाद फिर हमारा महीना थोड़ा सा आगे हो जाता है। सभी पर्व त्यौहार देखेंगे दस पंद्रह या बीस दिन आगे हो जाते हैं, लेकिन ये सूर्य कैलेंडर के हिसाब से रेगुलर चलने लगता है और दोनों में सामंजस्य स्थापित हो जाता है। अब प्रश्न ये भी उठता है कि इसमें बहुत सारी धारणाएं हैं, शुभ अशुभ का भी बात है कि इसमें कुछ अच्छा काम नहीं करना है, कुछ शुभ लग्न का काम नहीं करना है, ऐसा क्यों होता है?
तो आपको मैं बता दूं कि ये एक्स्ट्रा महीना जब आता है तो ये किसी न किसी महीना का नाम लेता है, यानी कि अपना कोई नाम लेके नहीं आता है। जैसे कि इस साल आश्विन में आ रहा है, आश्विन के महीने में आ रहा है, तो ये आश्विन का ही नाम लेगा। तो अगर मान लीजिए हम कोई अनुष्ठान या कुछ ऐसा काम करते हैं जो हमें हर साल किसी न किसी रूप में उसको मनाना है, ठीक है, तो हम इस तिथि को कैसे अगले साल मैनेज करेंगे, किस तिथि को मनाएंगे? तो ये सब जो दिक्कत आएंगी इस अधिक मास में कुछ काम करने के कारण, तो इसको दूर करने के लिए कहा गया कि इस महीने में कुछ आप ऐसा काम करो या फिर कुछ नहीं करो। आमतौर पे इसके दो मत हैं। जितने भी <clears throat> वैष्णव जन हैं, जितने भी विष्णु के उपासक लोग हैं, सभी लोग वो इस अवधि में पूजा पाठ अर्चना यानी जितना शुभ काम हो सकता है करते हैं। दान पुण्य का जितना काम होता है इस अवधि में करते हैं। पूजा पाठ अर्चना मथुरा में देखेंगे आप, और फिर क्या आते हैं वृंदावन में देखेंगे, बहुत सारा उत्सव का आयोजन किया जाता है। और वहीं पे दूसरे मत वाले लोग जो हैं, जो वैष्णव नहीं है एक हिसाब से, विष्णु के उपासक नहीं है, वो इसको बहुत ही अशुद्ध अपवित्र मानते हैं, ठीक है। बहुत सारी इसकी घटनाएं कहानियां दी हुई है हमारे वेद पुराण में, मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ। तो वो उसको नहीं मानते। इस कारण से क्या होता है, इस महीने में एक मत वाले लोग कोई भी शुद्ध काम, विवाह हो गया, मुंडन हो गया, आपका उपनयन संस्कार हो गया, या जितने भी धार्मिक कारण जो भी हैं, गृह प्रवेश हो गया, वो नहीं करते हैं। और वही दूसरे मत वाले जितने भी हैं, वो विष्णु के उपासक जो भी हैं, जिनके नाम से इस महीने का नाम पुरुषोत्तम रखा गया है, वो इसमें बहुत दान पुण्य का काम करते हैं, बहुत सारी और भी क्रियाएं की जाती हैं। तो ये था इसके पीछे का लॉजिक कि ये Malmas, Adhik maas या पुरुषोत्तम मास क्यों आता है, कितने दिन पे आता है। तो याद रखें बत्तीस महीने और सोलह दिन का इसका अवधि होता है। उसके बाद इसको समायोजित कर दिया जाता है ताकि ये इंग्लिश कैलेंडर और सूर्य की स्थिति से मिला रहे, मौसम की स्थिति कैलेंडर के हिसाब से, तिथियों के हिसाब से बराबर बनी रही। और सबसे कमाल की बात मैं बता रहा हूँ, इस बार कुछ इस बार जो हमारा अधिक मास आया है आश्विन के महीने में आया है, और यही आश्विन के महीने में अगला अधिक मास आपको उन्नीस साल के बाद आएगा। ये जो अभी आश्विन में जो हमारा अधिक मास आया है, जैसे कि लीप ईयर अधिवर्ष एक दिन का होता है, हम लोग के यहाँ एक महीने का होता है। ये जो संयोग बना है दो हज़ार बीस लीप ईयर है इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से, और हमारा हिंदू कैलेंडर के हिसाब से यह अधिमास इसमें आ रहा है आश्विन में। तो ये जो एक संयोग बना है ये एक सौ साठ वर्ष के बाद बना है, यानी कि अठारह सौ साठ में ये बना था संयोग, उसके बाद अब बना है, है ना कमाल की बात। और आपको मैं बता दूं कि प्रत्येक उन्नीस साल में सात अधिमास आते हैं, और इस वर्ष अधिमास, पुरुषोत्तम मास या Malmas जो कहें, अट्ठारह सितंबर से शुरू होकर अट्ठारह सितंबर दो हज़ार बीस से शुरू होकर सोलह अक्टूबर दो हज़ार बीस तक रहेगा। तो उम्मीद है अधिमास, पुरुषोत्तम मास या फिर Malmas का जो अवधारणा था कि ये क्यों जोड़ा गया, इसके पीछे क्या कारण था, आपको समझ में आ गया होगा। तो आज का वीडियो इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, और ऐसे ही वीडियो पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं। सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें। जय हिंद।